तो दोस्तो फ्यू मन्थ पहले वीवो ने अपने बजट क्रेगरी का स्मार्टफून वीवो एस वन को लॉंच करा था जो कि अपने प्राइजिंग के साफ से बहुत ही बैतरी नी स्मार्टफून था जिसमें हमें स्नैपड्रेगन के 665 का प्रोसेसर, इन डिस्पले फिंगर प्रिंट सेंसर और 32 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा देखने को मिला था तो दोस्तो इसी स्मार्टफून का सकसेसर वीवो एस वाइफ वीवो बहुत जल लॉंच करने वाला है जो कि आने वाला 108 मेगा पिक्सल के क्वाड्रेर कैमरे के साथ और उसके साथ ही यहां पर आपको स्नैप ड्रेगन के 730 का प्रोसेसर इंडिस फ्ले फिंगर प्रिंट सेंसर देखने को मिलने वाला है तो चलिए दोस्तो इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं इस स्मार्टफून के बारे में कि क्या कुछ खास देखने को मिलने वाला है इस स्मार्टफून में और क्या होने बहुत यह बैतरीन ग्लोसी ग्रेडिंस के साथ और उसके साहिज समाट्फवन के सब्सक् Supply एमोलेट डिस्प्ले जो की आने वाला एक डिस्प्ले फिंगर प्रिंट सेंसर के साथ और उसके साथ ही दोस्तों स्मार्टफोन में सेलफी के लिए आपको एक पपप सेलफी कैमरा देखने को मिलने वाला है जो की आने वाला है 32 मेगा पिक्सल के सेलफी कैमरे के साथ और उसक उसके साथ ही दोस्तों बात करें इसे स्मार्टफून की प्रोसेसर की तो दोस्तों भीवो A novel के बाद BVS5 में बहुत ही बड़ा चिंजस देखने को मिलने वाला है प्रोसेसर क्रेटेगरी में दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिलने वाला जो कि आने वroit एंडरिनो के 680 के GPU के साथ और उसके साथ ही दोस्तों बात करें स्मार्टफून की बैटरी की तो दोस्तों स्मार्टफून ने देखने को मिलने वाला 5000 इमेज की बैटरी जो कि आने वाला 22.5 quand के फास साजिंग के साथ और दोस्तो फास अजर भी आपको बॉक्स के अंदर ही देखने को मिलने वाला है वहीं बात करें दोस्तो इस स्मार्टफून की रियर सैट की कैमरा की तो दोस्तो इस स्मार्टफून में देखने को मिलने वाला है जहां एक 108 Mpx का कैमरा सेमसिम का देखने को मिलने वाला है वहीं दोस्तों यहाँ पर आपको 13 Mpx का एक अल्टरा वाइड एंगल लेंज 8 Mpx का एक टेली फोटो लेंज और 5 Mpx का एक देब सेंसर देखने को मिलने वाला है इसे स्मार्टफोन में और उसके साथ ही दोस्तों बात करें स्मार्टफून की ओपरेटिंग सिस्टम की तो दोस्तों स्मार्टफून में देखने को मिलने वाला है Android Q का सपोर्ट जो की आने वाला है Vivo के फंटच OS के साथ और उसके साथ ही दोस्तो फाइनली बात करें स्मार्टफून की प्राइजिंग और रिलीज डेट की तो दोस्तो इस स्मार्टफून की स्टार्टिंग प्राइज आपको अंडर 20,000 रुपीज देखने को मिलने वाला वेज वेरियन का जो की होने वाला 4G RAM 64G internal storage के साथ और फाइनली बात करें रिलीज डेट की तो दोस्तो इस स्मार्टफून को इंडिया में भी वो नौंबर के महिने तक लौंच करेगी तो दोस्तो यही थी स्मार्टफून के बारे में कुछ confirm leaks और rumors जो की मैंने इस वीडियो में आपके संग सेयर करा है तो उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करें, comment करें और चैनल को subscribe करें तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तक तक के लिए keep smile and have a great day